नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको फिलोडेंड्रॉन की एक वैरायटी Philedendron Xanadu के बारे में बताऊंगी। इसे हम विंटर बॉर्न भी कहते हैं। यह पौधा एक पॉइजनस पौधा होता है, क्योंकि इसमें कैल्शियम ऑक्सलेट पाया जाता है, जिसके कारण यह पॉइजनस होता है। और यह इंडोर और आउटडोर दोनों तरह से बहुत अच्छा ग्रो करता है। इस प्लांट को ह्यूमिडिटी पसंद होती है, इसलिए हम इसको ऐसी जगह पे रखते हैं, ऐसे पौधों के बीच में रखते हैं जिससे कि ह्यूमिडिटी पसंद होती है, उन पौधों के बीच में हम इसको रखते हैं। और इस पौधे को डायरेक्ट सनलाइट पसंद नहीं होती है, इसे हम इनडायरेक्ट ब्राइट सनलाइट में रखें तो ज़्यादा अच्छा ग्रो करता है। और अगर हम इसे सीधे सनलाइट में रखेंगे तो इसकी जो लीफ होती हैं वो पेल हो जाएंगी और अनहेल्दी दिखेंगी। ये फिलोडेंड्रॉन की एक और वैरायटी है और ये लगभग 450 वैरायटीज़ में पाया जाता है। और ये प्लांट क्लाइंबर प्लांट नहीं होता है, इसे मॉइस्ट सॉइल पसंद होती है, पर इसकी सॉइल सॉगी भी नहीं होना चाहिए। और ये देखिए इसकी एरियल रूट्स हैं। ये जो विंटर बॉर्न प्लांट होता है उसकी लीफ थोड़ी छोटी होती हैं और इस वैरायटी की जो फिलोडेंड्रॉन है सॉरी उसकी लीफ काफ़ी बड़ी है। आ, इसका प्रोपेगेशन बहुत आसान होता है। जब प्लांट मैच्योर हो जाता है तो आप इसकी रूट डिवाइड करके इसको एक पौधे से दो पौधा आसानी से बना सकते हैं। इसकी प्रूनिंग के लिए इसकी हमें डेड और डैमेज लीफ है उसे निकालते रहना चाहिए। और मैंने अपनी ये दोनों ही वैरायटी हैं उसको मैंने जो गार्डन सॉइल होती है उसी में वर्मी कंपोस्ट को मिला के उसकी सॉइल बनाई हुई है। और इसकी सॉइल जो है वो वेल ड्रेनेज है, उसमें पानी आसानी से निकल जाता है। और मैं पानी देते समय ये ध्यान रखती हूँ कि पौधा हमेशा उसकी सॉइल जो है वो मॉइस्ट रहे।